Welcome back my lovely students to the channel Study with Neha Singh. और जैसे कि मैंने अपनी लास्ट वीडियो में बताया था, आज की वीडियो रहेगी सिर्फ national income के numericals पे बेस्ड। और I hope आपने कंपोनेंट्स की तैयारी कर ली होगी। जैसे कि मैंने अपनी लास्ट वीडियो में आपको बोला था कि कंपोनेंट्स याद करके आना कि कौन से method में कौन से कंपोनेंट्स हम यूज़ करने वाले हैं। तो आज की वीडियो में भी हम यही करेंगे, क्वेश्चन देखेंगे, उसके कंपोनेंट्स देखेंगे और फिर हम आइडेंटिफाई करेंगे कि कौन सा method यहाँ पर अप्लाई होना है, उसको अप्लाई करेंगे और अपना आंसर निकालेंगे। तो चलिए बिना ज़्यादा टाइम वेस्ट करे शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर दें और मेरी वीडियो ज़रूर एंड तक देखें। तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर वन। तो यहाँ पर क्वेश्चन में क्या कंपोनेंट्स दिए हुए हैं? Purchase of machinery to be used in the production unit hundred, then sales, intermediate cost, indirect taxes, change in stock, excise duty and stock of raw material. देख लो भाई, सेल्स है, इंटरमीडिएट कंजम, इंटरमीडिएट कॉस्ट है, इनडायरेक्ट टैक्स है, चेंज इन स्टॉक है। तो यहाँ पर income method तो लगने से रहा क्योंकि इनकम से रिलेटेड तो यहाँ पर कुछ भी नहीं दिया है, सही है। उसके बाद यहाँ पर expenditure से रिलेटेड expenditure के कंपोनेंट्स भी नहीं दिए हैं, तो ये हो जाएगा gross value added at market price हम यहाँ पर निकालेंगे, जो कि हमारा value added method से निकलेगा। And gross value added is equals to GDP at MP. तो चलिए निकाल लेते हैं अपने कंपोनेंट्स के हिसाब से। और इस क्वेश्चन में हमें पूछा गया है value added, net value added at factor cost, ये हमसे पूछा गया है, ठीक है। तो पहले तो वैल्यू एडेड के हिसाब से अपना GVA at market price निकाल लेते हैं। कंपोनेंट्स क्या थे जीवीए के? जीवीए एट एमपी या फिर gdp at MP is equals to value of output minus intermediate consumption या फिर इंटरमीडिएट कॉस्ट। अब देख लो इंटरमीडिएट कॉस्ट तो यहाँ पर डायरेक्टली गिवन है, लेकिन हमारा वैल्यू ऑफ आउटपुट गिवन नहीं है, ठीक है। तो वैल्यू ऑफ आउटपुट हम कैसे निकालेंगे? हमें, हमें आता है value of output is equals to sales plus change in stock, ठीक है। तो चेंज इन स्टॉक अगर डायरेक्टली गिवन है तो डायरेक्टली लगा लो, नहीं गिवन है तो closing stock minus opening stock कर लो। अब देख लेते हैं भाई, सेल्स हमारी डायरेक्टली गिवन है तो ये हो गया 200 plus change in stock given है क्या? गिवन है 10, तो ये हो गया हमारा वैल्यू ऑफ आउटपुट 210। अब इसको उठा के इस वाले फॉर्मूले में अप्लाई कर दो, तो हमारा GDP एट एमपी या फिर GVA at एमपी हो जाएगा 210 माइनस इंटरमीडिएट कॉस्ट 90, ठीक है, तो ये हमारा हो 120। तो ये हो गया हमारा जीवीए एट एमपी। लेकिन हमें क्या निकालना है, एनवीए यानी net value added at factor cost. तो ये भी हमें आता है जीवी फैक्टर कॉस्ट। तो हमें हमारे हमने क्या निकाला, जीवीए एट एमपी। अब देख लो भाई, ग्रॉस से हमें नेट में जाना है, ठीक है, तो क्या करेंगे, माइनस डेप्रीसिएशन, उसके बाद मार्केट प्राइस से हमें जाना है फैक्टर कॉस्ट में, तो क्या करेंगे, minus net indirect taxes. Depreciation given है क्या, गिवन नहीं है तो छोड़ दो। जीवीए 120 था, नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस गिवन है क्या, डायरेक्टली गिवन नहीं है, तो डायरेक्टली गिवन नहीं होता है तो हम क्या करेंगे, indirect taxes minus subsidies. Indirect taxes कितने हैं, 12 माइनस सब्सिडीज कितनी है, सब्सिडीज भी हमारी गिवन नहीं है तो ये हो गया 0, तो 120 को 12 से माइनस कर देंगे तो ये आ जाएगा हमारा 108। तो ये हो गया एंड अब ये चाहे आपका करोड़ में दिया हो तो करोड़ लगा दो, अगर आपका लैक्स में दिया है तो लैक्स लगा दो, ठीक है। तो ये आपका आंसर हो जाएगा जी। सिंपल था, कुछ नहीं था, हमें बस कंपोनेंट्स याद होने चाहिए, उसके बाद आराम से आंसर निकल आएगा, कोई इसमें कोई दिक्कत नहीं है। स्टेप फॉलो करते चलो, आंसर अपने आप आपके सामने आता चला जाएगा। स्टूडेंट्स, जैसे कि आपने लास्ट क्वेश्चन में देख लिया होगा, ज़रूरी नहीं है कि जितने क्वेश्चंस, जितने क्वेश्चन में कंपोनेंट्स गिवन हैं वो कंपोनेंट्स हमारे काम आए ही आए, वो सिर्फ कंफ्यूज करने के लिए रखे जाते हैं। तो हमें अपने मेथड के हिसाब से, उसी हिसाब से हमें कंपोनेंट्स उसमें से पिक करने हैं, चूज़ करने हैं और आंसर निकालना है, हमें कंफ्यूज नहीं होना है। इसलिए बेसिक जो अपने हैं वो कॉन्सेप्ट्स जो हैं वो क्लियर रखो कि हर एक मेथड में कितने कितने कंपोनेंट्स आ रहे थे, किसमें कौन सा आ रहा था, वो क्लियर रखोगे तो आपको इधर उधर ज़्यादा कंपोनेंट्स देख के कंफ्यूजन होगा ही नहीं बिल्कुल भी, ठीक है। चलिए तो अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब यहाँ पर क्या गिवन है, वेजेस। वेजेस से ही समझ जाओ, वेजेस है, इनकम है, इनकम है मतलब अपना आ गया income method, ठीक है। अब देख लो, wages, rent, interest, dividend, dividend mixed income और undistributed income, sorry undistributed profit, social security contribution, corporate profit tax और एनएफआईए। और इसमें हमें क्या निकालना है, डोमेस्टिक इनकम और national income. तो चलो निकाल लेते हैं भाई। हमने देखा था कि income method में हमारा जो निकल के आता है वो होता है NDP एट एफसी, तो यही हो जाएगा हमारा डोमेस्टिक इनकम। हमें कंफ्यूज नहीं होना है कि ये डोमेस्टिक इनकम है भाई, इसमें ये क्या मतलब हो गया, हमें तो ndp बताया था, ये क्या आ गया है ना। तो domestic income is NDPFC in किसमें हमारा सिर्फ income method में, ठीक है, क्योंकि इसमें मैंने आपको पहले भी बताया था कि इसमें जो क्वेश्चन जो पूछे जाएंगे वो इस तरीके से इनकम लगा के पूछे जाएंगे। प्रोडक्ट लगा के पूछे जाते हैं तो वो कौन सा हो जाता है हमारा वैल्यू एडेड, क्योंकि उसमें हम प्रोडक्ट्स, प्रोडक्ट method वैसे भी उसको बोलते हैं, ठीक है। तो ये हो गया हमारा डोमेस्टिक इनकम यानी ndp एट एफसी। अच्छा, अब ndp एट एफसी में हमने देखा था इनकम में हमारे कौन से कौन से कंपोनेंट्स आ रहे थे, हमारे पांच कंपोनेंट्स आ रहे थे, ठीक है। तो कौन से कंपोनेंट्स आ रहे थे? Compensation of employees, rent and royalty, interest और हमारा, अ, कॉर्पोरेट प्रॉफिट्स, जो भी ऑर्गेनाइजेशन के जो प्रॉफिट्स होते थे, और उसके बाद लास्ट आता था मिक्स्ड इनकम, ठीक है। तो सबसे पहले compensation of employees, compensation of employees में डायरेक्ट गिवन है क्या? डायरेक्ट गिवन है क्या? डायरेक्ट गिवन नहीं है। तो कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉयज में क्या आता था? Wages, salaries, cash in hand, cash in kind, ये सब आ रहा था, सही है। तो वेजेस गिवन है, उसके अलावा और कुछ गिवन है? नहीं गिवन है, तो वेजेस उठा लो भाई दस हजार। तो हमारा सीओई यानी कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉयज हमने लिख लिया। फिर था rent and royalty, rent given है पाँच हजार, रॉयल्टी गिवन है क्या? नहीं गिवन है, तो पाँच हजार लिख लो, ठीक है। फिर आ जाओ नेक्स्ट हमारा क्या था? इंटरेस्ट, इंटरेस्ट गिवन है, गिवन है भाई चार सौ। फिर आ जाओ नेक्स्ट, फिर नेक्स्ट हमारा क्या गिवन था कि जो भी कंपनी का जो प्रॉफिट होता है वो कंपनी के प्रॉफिट्स में क्या क्या आता था हमारा? आता था हमारा डिविडेंड। मैंने आपको बताया था हंड्रेड करोड़ का अगर हमें प्रॉफिट हुआ है तो वो किस तरीके से तीन चीज़ों में डिवाइड हो रहा था, dividend, retained earnings, corporate profit tax, ठीक है। ठीक है भाई, हमारा डायरेक्ट गिवन ही नहीं है प्रॉफिट, किस तरीके ऑर्गेनाइजेशन का कौन सा प्रॉफिट है, तो जो उसके तीन जो टुकड़े थे वो ढूंढ लो। सबसे पहला हमारा क्या था, डिविडेंड आ जाएगा, तो डिविडेंड गिवन है थ्री थाउजेंड, ठीक है। फिर retained earning, corporate profit tax ढूंढो। रिटेन्ड अर्निंग, अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट को रिटेन्ड अर्निंग्स बोलते हैं। अनडिस्ट्रीब्यूटेड रिटेन्ड अर्निंग क्या था, जो हम अपने पास प्रॉफिट में से जो पार्ट हम बचा के रखते थे, कंपनी जो बचा के रखती थी फ्यूचर के लिए, उसी को तो रिटेन्ड अर्निंग बोलते थे। तो वो अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट ही तो हुआ, तो दो सौ ऐड कर लो, ठीक है। फिर, फिर आओ भाई, उसके बाद हमारा क्या रह गया, corporate profit tax. Corporate profit tax आ गया चार सौ, ठीक है। तो ऑर्गेनाइजेशन वाला भी हो गया। अब लास्ट था mixed income, mixed income given है, गिवन है भाई चार सौ, ठीक है। अब इसके अलावा यहाँ पर ये भी आ जाएगा कि सोशल सिक्योरिटी कंट्रीब्यूशन जो कि है 400। ये कौन सा है social security contribution? Social security contribution आ जाएगा हमारा कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉयज वाले पार्ट में, तो ये आ गया 400 और ऐड कर दो। सोशल सिक्योरिटी कंट्रीब्यूशन वो हो गया पार्ट जो मैंने आपको पहले भी बताया था, जो कैश इन काइंड हमें जो मिलता है कि हमारे ये पैकेज में जो पीएफ वाला जो मतलब जो एक्स्ट्रा हमें जो बोनस में मिलेगा, जो हमें रिटायरमेंट के बाद मिलेगा, वो वाला जो अमाउंट जो होता है जो हमारी सैलरी में से काटा जा रहा था, वो हो जाएगा सोशल सिक्योरिटी कंट्रीब्यूशन। अब इन सबको ऐड कर लो तो जी ये हो जाएगा हमारा रुपीज 19,800, ठीक है। तो ये हमारा आ गया ndp एफ सी। तो एक तो हमने कर लिया, डोमेस्टिक इनकम तो निकाल ली, अब निकाल लेते हैं national income. national income क्या होता था? N N P at F C. तो ndp एफ सी हम निकाल चुके हैं। तो इससे कैसे, नेट तो भाई नेट है, डोमेस्टिक से हम नेशनल में जा रहे हैं तो क्या करेंगे, प्लस एन एफ आई ए। तो N F I A given है 1000, तो 19,800 plus 1000 is equals to rupees 20,800 crore crore, ठीक है। तो ये हमारा आ गया डोमेस्टिक इनकम और national income. कौन सा method लगा के, नेशनल वो income method लगा के। कैसे किया, सारे जो कंपोनेंट्स थे वो याद रखे, उनका जो ब्रेकडाउन था वो याद रखा, जो सब कंपोनेंट्स थे, और निकाल दिया। इसके अलावा अच्छा, इसमें हमने मोस्टली सारे, मोस्टली क्या सारे ही कंपोनेंट्स जो हैं वो काम आ गए हमारे, ठीक है। तो किसी क्वेश्चन में कंपोनेंट्स काम आते हैं, किसी में नहीं आते हैं। सारा खेल है जो हमने थ्योरी पार्ट जो इसका पढ़ा था उसी के बेसिस पे सारा कुछ यहाँ पर निकल के इजीली आ जाएगा। अब देख लेते हैं थर्ड और लास्ट expenditure method का एक क्वेश्चन, ठीक है। expenditure method में क्या निकलता है, gdp एट एमपी, ठीक है, और हमें यहाँ पर निकालना है ndp एट एफ सी। अब फटाफट से देख लो, देख लेते हैं कंपोनेंट्स। तो expenditure method के कंपोनेंट्स याद करो। expenditure method में क्या था, प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन expenditure, यानी जो हमने खर्च किया, ठीक है, हमने जो कंज्यूम करने में जो भी खर्चा किया तो वो हो गया। फिर तो इसमें पहले एक एक करके देख लेते हैं। तो private final consumption, private final तो नहीं है, सिर्फ कंजम्पशन expenditure है, तो हम इसको ले लेंगे, तो ये आ जाएगा 20,000, ठीक है। अब नेक्स्ट वाला क्या था, अच्छा हमने जो खर्चा किया वो, गवर्नमेंट ने जो खर्चा किया वो, गवर्नमेंट वाला खर्चा क्या गिवन है यहाँ पर, गवर्नमेंट का खर्चा यहाँ पे गिवन ही नहीं है, तो चलो आगे बढ़ो। नेक्स्ट वाला क्या था हमारा, जहाँ पे हम कर रहे थे खर्चा कर लिया, अब हम इन्वेस्टमेंट कर रहे थे फिक्स्ड कैपिटल में और इन्वेंट्री कैपिटल में, ठीक है। अगर ग्रॉस इन्वेस्टमेंट कैपिटल फॉर्मेशन हमारा गिवन है, gross domestic capital formation given है क्या, पहले देखो, कैपिटल फॉर्मेशन नहीं गिवन है, तो उसके अंदर के क्या थे, फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट और इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट, तो वो गिवन है क्या, वो गिवन है ग्रॉस डोमेस्टिक फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट और इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट, तो हम ये ले लेते हैं टेन थाउजेंड प्लस फाइव थाउजेंड। अच्छा, अब एक पॉइंट आप यहाँ देख रहे होंगे, residential construction investment, residential construction investment. अब बहुत बच्चों के दिमाग में ये आ जाएगा कि मैम यहाँ पर तो ये फिक्स्ड इन्वेस्ट, फिक्स्ड कैपिटल पे ही इन्वेस्टमेंट हुआ, कंस्ट्रक्शन हो रहा है बिल्डिंग का, तो ये क्यों नहीं आप इंक्लूड कर रहे हो यहाँ पर? ये इसलिए इंक्लूड नहीं होगा भाई क्योंकि मैंने आपको पहले ही बताया था, यहाँ पर अगर हमें ऑलरेडी दे रखा है, हमें पहले ही फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट दे दिया है, तो हम फिर उसका, उसका पार्ट नहीं ढूंढेंगे ना। ये जो पार्ट है वो इसमें ऑलरेडी इंक्लूडेड है, जो सिक्स थाउजेंड है वो इस टेन थाउजेंड में पहले से ही इंक्लूडेड है। मैंने आपको बताया था कंफ्यूज करने के लिए देते हैं, अपना कॉन्सेप्ट क्लियर रखो। हमें पहले ही जब दे दिया है फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट तो हम उसका दूसरा पार्ट क्यों ढूँढने जाएंगे, सही है। तो हमने already fixed investment as it is हमें दिया हुआ है, हम क्यों मेहनत करें इसको जोड़ने में, अगर इसको हम फिर जोड़ लेते हैं तो वो डबल काउंटिंग हमारा एरर आ जाएगा। इसीलिए सिर्फ नाम सीधा सीधा गिवन है डोमेस्टिक फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट, तो डाल दो टेन थाउजेंड प्लस फाइव थाउजेंड हमारा इन्वेंट्री का। अब इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट गिवन है, इसके साथ में अगर आपको ओपनिंग स्टॉक और क्लोजिंग स्टॉक भी गिवन होते तो म-, वो नहीं देखना था, इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट सीधा सीधा गिवन है, डाल दो इसमें, ठीक है। अच्छा, अब लास्ट क्या था, नेट एक्सपोर्ट्स। क्या नेट एक्सपोर्ट्स गिवन है? नहीं है गिवन, तो इसको ऐड कर दो, हमारा कंपोनेंट कंप्लीट हो गया। तो ये आ गया हमारा रुपीज थर्टी फाइव थाउजेंड करोड़, ठीक है। अब हमें क्या निकालना था, NDP at FC, NDP at FC, तो हमने क्या निकाल लिया, gdp एट एमपी। तो हमें क्या करना है भाई, ग्रॉस से नेट में जाना है, तो क्या करेंगे, माइनस डेप्रीसिएशन। फिर डोमेस्टिक से हमें, डोमेस्टिक तो डोमेस्टिक ही है तो उसको तो छोड़ दो फिर, ठीक है। और उसके बाद है हमें फैक्टर कॉस्ट, मार्केट प्राइस से जाना है फैक्टर कॉस्ट में, यानी माइनस कर दो N I T, net indirect taxes. तो gdp एट एमपी हमारा थर्टी फाइव थाउजेंड है। डेप्रिसिएशन गिवन है क्या, गिवन है two thousand. Net indirect taxes given है क्या, नहीं गिवन है, तो हम क्या करेंगे, indirect tax minus subsidies. Indirect tax कितना गिवन है, थाउजेंड। सब्सिडी कितना गिवन है, टू थाउजेंड। सिंपल, आ जाओ तो उसको सॉल्व कर लेते हैं, सिंपल है तो टू थाउजेंड, यहाँ पे टू थाउजेंड माइनस ही कर लेते हैं, थर्टी थ्री थाउजेंड माइनस, अब देखो यहाँ पे ये मा-, अ, यहाँ पे क्या है, अब माइनस का थाउजेंड आएगा, ब्रैकेट खोलोगे तो ये प्लस हो जाएगा, सिंपल मैथ्स। तो ये हमारा हो गया रुपीस थर्टी फोर थाउजेंड करोड़ आ गया हमारा NDP एट एफ सी, ठीक है। तो ये हो गए हमारे तीनों मेथड, हमने देख लिया। अब इसमें हमारा ये जो कैसे हमारा डबल काउंटिंग का हमें कंफ्यूज करने के लिए कंपोनेंट दिया जाता है वो भी हमने समझ लिया। तो बेसिकली हमने देख लिया कि हर तरीके का क्वेश्चन की कहाँ पर कंपोनेंट ज़्यादा भी दिए होते हैं, लेकिन हमें सिर्फ अपने काम के जो है कंपोनेंट्स वो निकाल लेने हैं, कहाँ पे एग्जैक्टली सारे ही कंपोनेंट्स काम आ गए और कहाँ पे किस तरीके से हमें डबल काउंटिंग वाली एरर हो सकती थी यहाँ पर, तो ये हमने ये वाला भी यहाँ देख लिया। तो स्टूडेंट्स आई होप आपको आज का वीडियो, आज के जो numericals वो समझ में आ गए होंगे। तो आज का वीडियो हम यहीं एंड करेंगे। और अगर आपको लगता है कि मेरी वीडियोस वर्थ हैं इतनी कि आपको समझ में आ रहा है इसमें macroeconomics और आपको national income जानने में और उसको ईजीली समझने में आपको मदद मिल रही है, तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। अगर आपका कोई सजेशन हो या आप कोई टॉपिक दोबारा से रिवीजन के लिए च-, आप बोल सकते हैं मुझे कि कोई टॉपिक है आपको नहीं समझ में आ रहा तो मैं यहाँ पर रिवाइज भी इसको करा दूंगी। और इसके अलावा मेरे चैनल में इसी तरीके से मेरा साथ देते रहें, उसको इसी तरीके से देखते रहें। Keep watching, keep studying and keep supporting my channel. तो मिलते हैं हम अपने अगले वीडियो में।